हिमाचल परदेश की पारमपारिक पिलप प्रायव फसलों का क्या महतव है इन आनाजों के आटे में क्या ओश्दिय गुण है कौन-कौन सी फसले क्षेतर में पाई जाती है रामपूर अंतरस्टी लभी मेले के दोरान लोगों को जानकारी मिल रही है ग्रामपूर बुशहर में आयोजित होने वाले अंतरस्टी लभी मेले में किनौरी मार्केट की अलग ही पहचान है इसी तरस पर बुशहरी मार्केट को भी तयार किया गया है ताकि ख्रीदारों को असानी से किनौरी और बुशहरी सामान उन मार्केटों में मिले लेकिन बुशहरी मार्केट में बुशहर का सामान और उत्पादना बिकल बाहरी बेपारियों द्वरा बाहरी सामान बेचा ज लेकिन दुरुबाग्या की बात है कि बुशहरी मार्केट को स्थापित तो किया गया मगर इस मार्केट में स्थानिय उत्पाद या स्थानिय वेपारी ना के बरावर है। लेकिन इस मंडी में पूरी बाहरी लोगों को जमाबडा रहता है जबकि साथ में किनौरी मार्केट में सारे किनौर के लोग अपने उत्पादों को बेचते हैं। स्थानिय वेपसाई नारायन दास ने बताया कि शहर के रहने वाले हैं और अपने उत्पाद को बेचना चाते हैं। बड़ी मुश्किल से उन्हें थोड़ा सा स्थान मिला है। इस बुशहरी मार्केट में अधिकतर बाहर के वेपारी दुकाने सजाई हैं। जिससे क्षेतर के लोगों को मुश्किले हो रही हैं। लेकि जो हम शहर के आदमी हैं, तीन-चार आदमी हैं, आपसमें त्याल में रहे ही नहीं है। नगर परशित के पूरव उपद्यक्ष हरीश चंदर ने बताया कि उन्होंने बुशहरी मार्केट इसलिए स्थापित करवाया था ताकि बुशहर के लोग अपने पारंपारिक उत्पादों, आनाजों को यहां असानी से बेच सकें। लोगों को भी पता चले कि उन्हें पारंपारिक फसले वो उन्हीं वस्तर कैसे थे लेकिन आज हालात बदल गए हैं।